जैसा कि आपको मालूम है कि लोग सबाचनाव देश भर में जोरू शोरू से चल रहे हैं और मदान के दो चरनों पर वोटिंग हो चुकी है और तीसरे चरंग की तयारिया सभी पार्टियों निकर दी है ऐसे बेश दिल्ली में राष्टिय लोग जन्शक्ती पार्टी के राष्टिय अद्धिक्ष पष्यूपती कुमार पारश ने पार्टी कारिकरताओं को आदिश दिया कि वह दिल्ली की सभी सातों सेटों के लिए एंटी एकट बंधन को मजबुति दिलाए आरेंज जेपी के दिल्ली प्रदेश अद्धिक्ष आनंद कुमार ने जानकरी देती वे बताया कि हमारी नेता पष्यूपती पारश जी की आदिश का हमकारीकरता तन मंधन से पालन करेंगे और दिल्ली की सभी बूतों पर रालो चपा के पधारिकारी मौच उत रहेंगे और क्या कुछ कहा प्रेस कॉंफरेंस में बोचल सभी लोकों नी आगी सुनाते है इस रिपोर्ट में इसके लिए हमारे दिल्ली परदेश के सभी विंगों को और सभी को वादेश दिया है कि हम लोग इसकी बूत बाइजिक कमेटी बनाएंगे दिल्ली के अंदर जितने बूत होंगे उन पर हम लोग हमारे राश्ट्र लोग जिसक्ति पार्टी के दस-दस कारिय करता कम सकम उस बूत पर होंगे और मोधी जी का जो सपना है कि अपकी बार 400 पार और मैं समझता हो कि दिल्ली के अंदर कोई ऐसी ताकत नहीं है कि जो सातों की सातों सीटे हम बीजेपी की ना निकाल दें क्योंकि इसके अंदर हमारा जो राश्रम देजन सक्कतिंद पार्टि का संटन बहुत मजबूत है और हम लोग डिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली के अंदर हम लोग इतने मजबूत हैं कि हम लोग एक एक आझमिय को घर से निकाल निकाल गर का बोटिंग कराएंगे हर आचमिय को बीजेपी पर बोट डलवाइएंगे जिससे कि हम लोगों को समझाने मे पढ़ेगा और राष्ट्र रुट्र exagger One Supreme कि और हम लोग थाड़ फरंट के साथ हैं न अन इंडिय DAY के साथ हिंड यह हमारे आदेश एनुसा अश्टत जिए एप पारफ जी का अपने जिए हैं कि मनट05 के साथ रहें जब तक जिन्दा है जब तक एन डियक साथ है इन बेसर दियुस के लिए नए तिलिस्वे बिचेश कुमार की रिपूर्ट